अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहाँ आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही मज़ेदार चमचम की रेसिपी लेकर आई हूँ। घर का बनाया हुआ चमचम है, सिर्फ दूध से हम इसे बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही रसीला और सॉफ्ट बनकर तैयार होता है। इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखते रहिए, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए मज़ेदार का चमचम की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। चमचम बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक किलो ले लिया है full fat milk. स्टोव के हाई फ्लेम पर दूध को उबाल लेंगे। जैसे ही दूध अच्छी तरह से खौलने लगेगा उसके बाद हमें क्या करना है, स्टोव को ऑफ़ कर लेना है, क्योंकि हम दूध को अभी फाड़ने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए दूध अच्छी तरह से खौलने लगा है। अब मैं यहाँ पर स्टोव को ऑफ़ कर लेती हूँ। यहाँ पर ना दूध को फाड़ने के लिए मैंने लिया है White vinegar. आप चाहें तो यहाँ पर नींबू के रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 लीटर दूध के लिए आपको एक नींबू का इस्तेमाल करना है। यहाँ पर मैंने विनेगर ले लिया है 2 चम्मच। अब मैं यहाँ पर हाफ कप डाल देती हूँ पानी। अच्छी तरह से पानी और विनेगर को मिक्स कर लूँगी। उसके बाद हमें यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करते हुए दूध में ऐड कर देना है। देखते ही देखते दूध बिल्कुल फट जाएगा, पानी अलग और छेना अलग हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए विनेगर और पानी को मैंने मिक्स करके रखा हुआ था, उसे मैंने यहाँ पर डाल दिया है। थोड़ा थोड़ा करते हुए मैंने यहाँ पर डाला हुआ है और आप देखते ही देखेंगे यहाँ पर बिल्कुल छेना अलग और पानी अलग हो जाएगा। उसके बाद हमें क्या करना है, इसे छान लेना है। तो यहाँ पर एक अलग से मैंने बोल लिया है जिस पर मैंने छलनी रखा हुआ है, उसके ऊपर इस तरह से रुमाल रख लूँगी और छेने को हम छान लेंगे। इसका पानी अलग कर लेंगे और छेने को हम अच्छी तरह से स्क्वीज़ कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने छेने को अच्छी तरह से स्क्वीज़ कर लिया है। अब मैं इसे निकाल देती हूँ एक प्लेट पर। फ़िलहाल थोड़ा सा गर्म है। अब मैं इसे क्या करूँगी, हाथ से थोड़ा सा तोड़ लूँगी इस तरह से। उसके बाद हम यहाँ पर कुछ चीज़ ऐड करेंगे जिससे हमारा चमचम बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होगा। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ 1 चम्मच सूजी। इसी के साथ हमें यहाँ पर 1 चम्मच डाल देना है Cornflour powder. अगर आपके पास Cornflour powder नहीं है, आप यहाँ पर 1 चम्मच मैदे का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ अपनी उंगली से, यानी 2 चुटकी हमें यहाँ पर डाल देना है Baking soda. सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे हम छेने पर और अच्छी तरह से मैश करते हुए इसे बिल्कुल चिकना कर लेंगे। अगर हम Rasgulla बनाते हैं, सिर्फ हम छेने से ही Rasgulla बनाएंगे। यहाँ पर मैं चमचम बना रही हूँ तो इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा सूजी, Cornflour powder और Baking soda डाला हुआ है। जब मिक्सचर इस तरह से बाइंडिंग फॉर्म पर आ जाएगा उसके बाद हम इस तरह से चमचम का शेप दे देंगे। 3 से 4 मिनट के लिए मैंने अच्छी तरह से मैश कर कर इस तरह से मिक्सचर तैयार कर लिया है। अब मैं यहाँ पर चमचम का शेप दे देती हूँ। तो यहाँ पर जो है ना 1 किलो दूध में आपका 1 किलो चमचम बनकर तैयार हो जाएगा और सस्ता भी पड़ेगा। अगर आप घर पर बनाते हैं, बाज़ार से ख़रीदेंगे बहुत ही महंगा होगा। तो चलिए हम इसे सिरे में बना लेते हैं।
अब मैंने यहाँ पर ले लिया है 1 कप चीनी, इसी के साथ 2.5 कप हमें यहाँ पर पानी ऐड कर देना है। हाई फ्लेम पर हम चीनी को अच्छी तरह से डिज़ोल्व कर लेंगे। चीनी के घुलने तक हम इसे पका लेंगे। एक तार का सीरा हमें नहीं बनाना है, बस हमें क्या करना है, चीनी को अच्छी तरह से गला लेना है। 1 कप चीनी में मैंने 2.5 कप पानी लिया है। स्टोव का फ्लेम हाई कर लें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चीनी अच्छी तरह से घुल चुका है और इस तरह से खौलने लगा है। अब मैं यहाँ पर डाल दूंगी एक एक करते हुए चमचम। जब पानी इस तरह से खौलने लगेगा चीनी के घुलने के बाद, उसके बाद आपको यहाँ पर चमचम ऐड करना है और स्टोव के हाई मीडियम फ्लेम पर हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए इसका लीड लगा देती हूँ। 15 मिनट के बाद अब हमें क्या करना है, इसका लीड हटा देना है। यहाँ पर देखिए चमचम का साइज़ बिल्कुल डबल हो चुका है। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, Rasgulla लगेगा खाने में, लेकिन हम यहाँ पर चमचम बना रहे हैं तो इसे थोड़ा सा और देर और थोड़ी देर के लिए इसे पकाएंगे। 10 मिनट के लिए हमें अभी हाई फ्लेम पर पकाना है, इसी तरह से खुले बर्तन पर। अब हमें इसे ढकना नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सीरा कितना गाढ़ा हो चुका है। अब मैं यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करते हुए 1 गिलास के करीब मैंने हल्का सा पानी ले लिया है, गर्म पानी। अब मैं यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करते हुए पानी डालूंगी और इस तरह से हमें इसे टेम्प-, इसका जो टेम्परेचर है उसे मेंटेन करते रहना है। Rasgulla खाने में बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट रहता है, लेकिन चमचम थोड़ा सा टाइट रहता है, लेकिन वो खाने में बहुत ही जूसी लगेगा, रसीला रहता है, लेकिन थोड़ा सा टाइट रहता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शुगर सिरप अच्छी तरह से ऑब्जॉर्ब कर चुका है। अब हमें क्या करना है, स्टोव को ऑफ कर लेना है। इससे ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे, अगर ज़्यादा पकाएंगे तो ये मीठा हो जाएगा बहुत ज़्यादा। अब हमें क्या करना है, इसे हम छलनी पर निकाल देंगे। जितना भी एक्स्ट्रा शुगर सिरप ऑब्जर्व किया है वो निकल जाएगा। तो यहाँ पर अब मैंने एक छलनी ले लिया है, एक एक करते हुए चमचम मैं इसके अंदर रख लेती हूँ। थोड़ा देर, थोड़ी देर के लिए हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है डेसिकेटेड कोकोनट, तो उसके ऊपर हम इस तरह से कोटिंग कर लेंगे। देखने में भी खूबसूरत लगता है और खाने में भी अच्छा लगता है। आप चाहें तो इसे, इसे बीच से कट करके भी इसके अंदर मावा भर सकते हैं, जिस तरह से मार्केट में मिलता है, या फिर इस तरह से भी आप खा सकते हैं। मार्केट में ऐसे भी चमचम मिलता है। तो इस तरह से आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़ेदार का चमचम बनकर तैयार होता है, घर का बनाया हुआ है। आने वाली दिवाली के मौके पर भी आप चाहें तो इस रेसिपी को फॉलो करके बना सकते हैं। सिर्फ दूध से बनता है, ज़्यादा भी कोई INGREDIENTS इसमें लगता ही नहीं है, जो कि घर पर होता है वही इस्तेमाल करके मैंने इसे घर पर बनाकर तैयार किया है। बहुत ही मज़ेदार का लगता है खाने में भी। और अगर आप बाज़ार से चमचम खरीदेंगे तो ज़्यादा कॉस्टली पड़ जाता है। अगर हम घर पर बनाते हैं बहुत ईजीली और आसानी से कम बजट में हमारा चमचम बनकर तैयार हो जाता है। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, किसी भी ओकेज़न पर आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं, खुशी के मौके पर, या फिर अगर आपको लंच या फिर डिनर के बाद कोई भी मीठा खाने का मन हो तो आप इसे झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं, क्योंकि छेने से बनकर तैयार होता है। छेना बना ले पहले, उसके बाद और चमचम बनाना कितना आसान है आप देख ही चुके हैं इस प्रोसेस को। तो यहाँ पर मैं इसे तोड़ के दिखा देती हूँ कितना सॉफ्ट और कितना रसीला बनकर तैयार हुआ है। ज़रूर ट्राई कीजिए, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की घर का बनाया हुआ चमचम की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, वीडियो को लाइक ज़रूर करते हुए जाइए। अगर पसंद नहीं भी आती है आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।